कांग्रेस गिरने के लिए लड़खड़ा रही है और भारत में रहते हुए मेरी सबसे दृढ़ महत्वाकांक्षाओं में से यह एक है कि मैं कांग्रेस की शांतिपूर्ण मृत्यु में मदद करूँ। यह बात सन 1900 में भारत के नए नए वायसराय बनकर आए लॉर्ड कर्जन ने कही थी। उस समय तक कांग्रेस भारतीय जनता की सिर्फ एक कुलीन आवाज थी, आम जनों तक यह नहीं पहुँची थी। 1899 से लेकर 1905 तक लॉर्ड कर्जन भारत के वायसराय रहे और भारत से उनका बोरिया बिस्तर बंधवाने में कांग्रेस की बड़ी भूमिका रही। बंगाल विभाजन के उनके निर्णय के बाद कांग्रेस ने ही एक बड़े आंदोलन को आवाज दी थी। दर्शकों नमस्कार, Dil Delhi Desh में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा कर रहे हैं कांग्रेस पर। क्या कांग्रेस सचमुच मर रही है या मरती सी प्रतीत होती कांग्रेस में से कोई नई शक्ति निकलकर फिर से खड़ी होने की थोड़ी बहुत संभावना दिखती है या नहीं। डेनिस जूड ने अपनी किताब Lion and the Tiger the Rise and Fall of the British Raj में घमंडी वायसराय का उपहास उड़ाते हुए लिखा है कि सन 1900 में लॉर्ड कर्जन ने कांग्रेस को यह कहकर खारिज किया था कि यह गिरने के लिए लड़खड़ा रही है, मगर जब कर्जन की भारत से विदाई हुई तो कांग्रेस अपने तब तक के इतिहास में सबसे सक्रिय और सबसे प्रभावशाली दल बन चुकी थी। इतिहास की 122 साल पुरानी कब्र खोदकर लॉर्ड कर्जन का ये गड़ा मुर्दा इसलिए उखाड़ा गया है कि 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद कर्जन की आत्मा से निकला ये स्वर कि कांग्रेस मर रही है, कांग्रेस मुक्त भारत फिर से चर्चा में आ गया है और इस तरह से ये गड़ा मुर्दा एक बार फिर से प्रासंगिक हो गया है। पूरे देश में जो एक तरफा भाजपा की लहर दिखाई देती है, 2022 ने जाते जाते उसमें एक नए छवि युद्ध का डंका बजा दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश में छवि निर्माण की एंटायर पॉलिटिक्स के इकलौते सूत्रधार के रूप में जमे हुए थे। 20 12 13 में राष्ट्रीय स्तर पर उनकी विराट छवि बनाने का काम शुरू हुआ। कॉरपोरेट जगत के लिए कंटेंट तैयार करने वाले दिग्गजों को राजनीतिक ब्रांड मोदी को चमकाने का बीड़ा दिया गया। इनमें प्रसून जोशी, प्रहलाद कक्कड़, प्रशांत किशोर जैसे महारथी अपनी अपनी टीम के साथ जुटे और सोशल मीडिया से लेकर टीवी और चाय की चर्चा तक हर हर मोदी, घर घर मोदी कर दिया। व्यापक अभियान के तहत ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम पर सिर्फ मोदी की छवि ही नहीं चमकाई गई, बल्कि कांग्रेस के युवराज को पप्पू और मोदी पर सवाल उठाने वालों को देशद्रोही के रूप में भी छवि बनाई गई।
यह कारनामा कर आभासी दुनिया के कंटेंट के दिग्गजों ने यह साबित कर दिया कि वे वास्तविकता की जमीन पर भी सबसे प्रभावशाली हैं तथा किसी को भी बना और तबाह कर सकते हैं, बस वह टेलीप्रॉम्प्टर पर उनका तैयार कंटेंट पढ़ता रहे। बीस बारह तेरह में जो शुरू हुआ वह छवि युद्ध नहीं था, क्योंकि उस युद्ध के लिए कोई दूसरा पक्ष नहीं था। कांग्रेस, बसपा, सपा, इनेलो, अन्ना द्रमुक जैसे दलों को तो पता ही नहीं चला कि यह आभासी अभियान कब उनकी पूरी जमीन निगल गया। ये दल संघर्ष करते ही नहीं दिखे। दूसरी ओर अपनी जमीन से मजबूती से जुड़े बीजद, तृणमूल कांग्रेस, केसीआर, द्रमुक और राजद के अस्तित्व को यह ज्यादा डैमेज नहीं कर पाया। इस आभासी प्रचार अभियान ने सिर्फ भाजपा विरोधी दलों की छवि को ही नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि इस प्रचार का टूल बने मीडिया की छवि को भी जबरदस्त नुकसान पहुंचा। उसे गोदी मीडिया जैसा गंदा नाम मिला। आभासी अभियान का मुकाबला करने के दो रास्ते हैं। पहला, खुद भी दूसरे से बड़ा आभास और झूठ रचो, इसके लिए अरबों रुपए चाहिए। दूसरा रास्ता यह है कि पूरी तरह जमीन पर आ जाओ और लोगों के बीच जाकर ललकारो, ताकि लोग जान सकें कि जो वो देख रहे हैं वह सिर्फ प्रचार की माया है, धरातल पर हकीकत कुछ और है। पिछले आठ साल से किंकर्तव्य विमूढ़ स्थिति में बैठी कांग्रेस ने शायद अपने इतिहास से इस साल कुछ सीखा और जमीन पर उतरकर राहुल गांधी ने अपनी छवि पलटने का पहली बार संघर्ष शुरू किया। भाजपा के सत्तर साल के जवाब में उन्होंने नब्बे साल पीछे जाकर पूर्वज गांधी के अंदाज में ठेठ ठसक से जमीन से शुरुआत की है। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा असल में राहुल की जमीन पर बड़ी छवि तैयार करने की जवाबी जंग है, जिसका सबक इस एक सौ सैंतीस साल पुरानी पार्टी ने अपने अतीत से लिया है। सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को लंदन में दूसरा गोलमेज सम्मेलन शुरू हुआ था। महात्मा गांधी इस सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए पानी के जहाज एस एस राजपूताना से रवाना हुए थे। सात सितंबर बीस बाईस को कन्याकुमारी के समुद्र तट से राहुल गांधी ने भी भारत जोड़ो यात्रा की औपचारिक शुरुआत की। हमें तारीख को एक बार फिर से ध्यान से सुनना चाहिए कि सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को लंदन में दूसरा गोलमेज सम्मेलन शुरू हुआ था और सात सितंबर बीस बाईस को कन्याकुमारी के समुद्र तट से राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की। उन्नीस सौ इकतीस को जो यूरोप का एक ठंडा दिन था और बारिश हो रही थी, गांधी जी अधनंगे बदन नीचे एक अद्धी पहने और शाल में फोकस्टोन की बंदरगाह पर उतरे। बारिश में भी उन्हें देखने के लिए लंदन की सड़कों पर भीड़ थी। अगले ढाई महीने तक लंदन की सड़कों पर यह सबसे आम दृश्य था। इस पर फ्रैंक मॉरिस की एक चर्चित टिप्पणी है, अधनंगे फकीर का ब्रिटिश प्रधानमंत्री से वार्ता हेतु सेंट जेम्स पैलेस की सीढ़ियां चढ़ने का दृश्य अपने आप में अनोखा एवं दिव्य प्रभाव उत्पन्न करने वाला था।
इस तरह गोलमेज सम्मेलन के लिए की गई लंदन यात्रा ने अंग्रेजों के घर में महात्मा गांधी की छवि का ऐसा प्रभाव उत्पन्न किया कि जिंगोइज्म की राजनीति करने वाले कंजर्वेटिव नेता विंस्टन चर्चिल बुरी तरह बौखला गया। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान गांधी जयंती पर मैसूर के एपीएमसी मैदान में बारिश में भीगते हुए राहुल गांधी का भाषण देना या दिसंबर की कड़ाके की ठंड में सफेद हाफ टी शर्ट में सुबह छह बजे सहयात्री भीड़ को भाषण देना छवि निर्माण का युद्ध घोष है। लगता है नए गांधी ने बुजुर्ग गांधी से प्रेरणा ली है। कांग्रेस के पास आम जन तक पहुंचने का तरीका सीखने के लिए महात्मा गांधी से बेहतर कोई नेता नहीं है। कांग्रेस की ये तैयारियां एक तरफ हैं, उधर भाजपा में पीएम मोदी का छवि निर्माण अभियान एक कौशल से भरपूर वीडियो गेम खिलाड़ी की तरह अपने ज्यादातर लेवल जीतते हुए 2022 में एक नए लेवल में प्रवेश कर गया है। यह छवि निर्माण का इंटरनेशनल लेवल है। इस लेवल में हाशिए पर छूट चुकी पार्टियों से किसी चुनौती की चिंता नहीं है। खिलाड़ी की नज़र शांति के नोबेल पुरस्कार पर है। राजधानी दिल्ली सहित सभी बड़े शहरों में पोस्टर लगा दिए गए हैं। टीवी के ज़्यादातर न्यूज़ चैनल इस प्रचार से जुटे हैं कि इस साल एक दिसंबर को मिली जी बीस की अध्यक्षता के साथ ही पीएम मोदी दुनिया के सबसे बड़े नेता हो गए हैं। उनके बड़े नेता होने का एक पैमाना यह भी है कि ट्विटर पर उनके ज़्यादा फॉलोअर हैं। आठ दिसंबर को आए गुजरात चुनाव के नतीजों ने उनकी लोकप्रियता को इतने चांद लगाए कि हिमाचल प्रदेश और दिल्ली नगर निगम में भाजपा की हुई हार पूरी तरह से ढक गई। उत्तर प्रदेश, झारखंड, गोवा में बड़ी जीत दर्ज कर राजनीति के ब्रांड मोदी को कंक्रीट सी मजबूती दी। यूपी चुनाव के नतीजे आने के बाद मोदी ने गुजरात में रोड शो किया, जहां गुलाबों की बारिश हुई। मगर कांग्रेस का जमीन पर उतरकर प्रयास करना बता रहा है कि इस साल छवि युद्ध एक अलग दिशा से शुरू हो चुका है। यह मैट्रिक्स के एल्गोरिदम और इंसान की क्षमताओं के बीच जंग है, जिसके नतीजे आने वाले दो साल में मिल जाएंगे। ये नतीजे ही बताएंगे कि क्या इंसानी मस्तिष्क आभासी दुनिया और हकीकत में फर्क करने में सक्षम है। क्या लेजर की रंगीन रोशनियों के चित्र वास्तविकता को समझने की उसकी क्षमता को प्रभावित करने में सक्षम है। बीस बाईस छवि युद्ध का डंका बजाकर जा रहा है। इंसान इस परीक्षा में कैसा व्यवहार करता है, इसके लिए थोड़ा धैर्य रखकर इंतजार करते हैं। धन्यवाद। आज Dil Delhi Desh में इतना ही। फिर नए विषय पर जल्द मिलते हैं। शुक्रिया।